हरे कृष्णा, मैं कृष्णवंदना JagannathKitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं janmashtami special recipe series. तो उसमें हम सबसे पहले बनाएंगे तीन रेसिपी और वो भी एक साथ आसान तरीके से। तो फलहार chappanbhog हम घर में कैसे बनाएं आसान तरीके से, वो मैं आपको बताने वाली हूँ। ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, तो इसे प्लीज़ आप पूरा वॉच करें। चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी बनाना। कढ़ाई लेनी है हमें एक, और उसके अंदर एक बड़ा चम्मच हमें घी लेना है। और घी जब मेल्ट हो जाए उसमें हमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करने हैं। तो सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स में मैं यहाँ पर काजू फ्राई कर रही हूँ। एक से दो मिनट ही इसको लगता है फ्राई होने में। हल्का सा इसका रंग चेंज हो जाए मामूली सा, और उसके बाद हम इसको निकालेंगे। और इसी तरीके से मैं अपने सारे ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करूँगी। तो काजू को निकालने के बाद इसी घी में हमें अपने बादाम को ऐड करना है। यहाँ मैंने एक कटोरी बादाम लिए हैं। आप chappanbhog बना रहे हैं तो ड्राई फ्रूट्स ज़्यादा मात्रा में ही फ्राई करके रख लें, और इससे क्या होगा कि आपको ये बहुत ही आसान हो जाएगा। आपको जिस भी रेसिपी में ऐड करना है आप आसानी से ऐड कर पाएंगे, बार-बार आपको फ्राई नहीं करना पड़ेगा। अब यहाँ पर मैं अपने मखाने फ्राई कर रही हूँ। मखाने को हम अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। यहाँ मैंने दो कटोरी मखाने लिए हैं, क्योंकि मखाने थोड़ा सा क्या है जो हम अपनी रेसिपी में ज़्यादा ही ऐड करने वाले हैं, उससे उसका जो टेस्ट है वो चार गुना बढ़ जाता है। मखाने अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं, अब इसको हम निकालेंगे। और देखिए एक ही कढ़ाई में हम कितनी जल्दी हम अपना सारा कुछ बनाएंगे, और इससे क्या होगा कि आपको बहुत जल्दी आपके जो chappanbhog की रेसिपी है वो बनके तैयार हो जाएंगी। अब इसी कढ़ाई में हम दो कप धनिया पाउडर लेंगे। आप धनिया पाउडर की जगह साबुत धनिया भी ले सकते हैं। उसको पहले अच्छी तरीके से कढ़ाई में भून लें और उसके बाद उसको मिक्सी में आप पीस सकते हैं ठंडा होने के बाद में। लेकिन सबसे आसान होता है कि आप पहले ही पीस के रख लें और इस तरीके से धनिया पाउडर को लें। और लगभग लगभग इसको हम पाँच मिनट ही भूनेंगे, इसको ज़्यादा नहीं भूनना है। और जब ये भुन जाता है तो इसका भुनने का हमें पता कैसे चलेगा, उसके लिए सिर्फ सिंपल सा एक है कि इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू निकलती है। और जब वो खुशबू निकलना शुरू हो जाए और इसका हल्का सा रंग चेंज हो जाए, उसके बाद में हमें अपना गैस का फ्लेम बंद करना है। और कढ़ाई में आप अपने धनिए को बिल्कुल ना छोड़ें, क्योंकि ये जल जाएगा, इसलिए आप इसको अलग प्लेट में निकाल दें। ये थी आपके लिए एक टिप। और अब हमारा धनिया भुन गया है और लो फ्लेम पर ही इसको आपको भूनना है।
और भूनने के बाद में इसको इस तरीके से आप प्लेट में निकालें और ये हल्का सा जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही हम आगे इसमें अपनी रेसिपी ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने उसी कढ़ाई में एक बड़ा बाउल कोकोनट लिया है। ये कोकोनट का बूरा है, बुरादा जो बोलते हैं, मार्केट में आसानी से आपको अवेलेबल हो जाएगा, डेसिनेट कोकोनट। इसको हमें लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए ही इसको भूनना है, ज़्यादा इसको नहीं भूनना है। और उसके बाद में हमें अपनी गैस को बंद कर देना है और कढ़ाई में इसको भी आप ना छोड़ें क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म हो जाती है, तो आप इसको भी निकाल लें। देखिए कितना है ना आसान। तो आप इस तरीके से अपने ड्राई फ्रूट्स को भून के आप पहले ही रख लीजिए और ऐड करते जाइए अपनी रेसिपी में। तो यहाँ हमारा धनिया है वो भी भुन गया है, कोकोनट भी, ड्राई फ्रूट्स को मैंने चॉप कर लिया है जो हमने अभी भुने थे, किशमिश, थोड़े से खरबूजे के बीज, चिरौंजी, इलायची और एक बाउल हमने यहाँ पर बूरा लिया है। आपके पास बूरा नहीं हो तो आप उसकी जगह पिसी हुई चीनी भी ऐड कर सकते हैं, टेस्ट वही रहेगा। यकीन मानिए बहुत ही डिलीशियस बनके ये तैयार होती हैं और कृष्णा को ये बहुत प्रिय हैं। तो अब सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, बाउल में हम सब एक कप धनिया लेंगे और इसमें एक कप से थोड़ा सा मामूली सा कम मैंने बूरा ऐड किया है। बूरे की जगह आप चीनी ऐड कर दें और आधा कप इसमें कोकोनट ऐड किया है, डेसिनेट कोकोनट। और इसमें अब हम ऐड करेंगे अपने ड्राई फ्रूट्स। तो आपको जो ड्राई फ्रूट्स पसंद हैं आप उनको ऐड करें। तो यहाँ मैं सबसे पहले ऐड कर रही हूँ मखाने। मखानों को मैंने हल्के हाथ से क्रश कर लिया है, ये साबुत नहीं है। लगभग एक दो चम्मच काजू और चॉप किए हुए बादाम। अब इसमें ऐड करेंगे हम इलायची पाउडर। तो इलायचियों को भी आप पाउडर करके रख लें, बहुत आसान होता है, बार-बार करने से हम बचते हैं। और किशमिश, क्योंकि किशमिश का भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है जब वो बीच में आती हैं तो खट्टा मीठा जब टेस्ट आता है पंजीरी का तो वो बहुत ही यमी लगती है। और चिरौंजी हमने ऐड करी है और इसको एक बार हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और इसमें मामूली सा आप घी डालिए मेल्ट किया हुआ, और देखिए आपकी पंजीरी बनके तैयार हो गई है। और ये कृष्णा को बहुत प्रिय है और साथ में ही ये हर जगह लगभग ऑफ़र होती है कृष्णा को। साथ में आटे की पंजीरी भी बनाते हैं, लेकिन वो दूसरे दिन नंद महोत्सव के दिन प्रसाद रूप में ली जाती है। धनिया की पंजीरी को आप रात को 12 बजे के बाद ले सकते हैं, क्योंकि नंद महोत्सव जिस दिन होता है उस दिन हम 12 बजे तक फास्ट रखते हैं, क्योंकि प्रभुपाद का आविर्भाव दिवस है, उनका बर्थडे है, तो इसलिए हम उस दिन तो 12 बजे का बाद ही फीस्ट लेते हैं, वो भी बड़ी वाली।
अब यहाँ पर मैंने थोड़े से और ड्राई फ्रूट्स इसमें ऊपर से ऐड कर दिए हैं, जैसे कटा हुआ गोला, खरबूजे के बीज, जो आपको पसंद है आप वो ऐड करिए। अब इसको हम सर्विंग बाउल में निकालेंगे और उसमें तुलसी दल रखेंगे और जगन्नाथ जी को, अपने कृष्णा को, कन्हैया को ऑफर करेंगे। तो देखिए कितना आसान है ये हमारी पहली रेसिपी बन गई है और यकीन मानिए इसको बनाने में मुझे दो या तीन मिनट से ज़्यादा नहीं लगा था। भून के पहले ही रख लें, हम तैयारी करके रख लें। अब दूसरी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैं एक कप अपना क्या ले रही हूँ, धनिया पाउडर। और धनिया पाउडर लेने के बाद में इसमें हम बूरा ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने आधा कप बूरा ऐड किया है। आप मीठा खाते हैं तो थोड़ी सी मात्रा बढ़ा लें। बूरा ऐड करने के बाद में इसमें मैंने डेसिनेट कोकोनट भी आधा ही कप ऐड किया है। मगध के बीज, खरबूजे के बीज, मखाने, काजू, बादाम, और आप इसमें ड्राई फ्रूट्स अपने मन पसंद, जो आपको ज़्यादा पसंद है वो आप मात्रा ऊपर नीचे कर सकते हैं। इलायची पाउडर, किशमिश, चिरौंजी। और देखिए ये भी रेसिपी हमारी तीन से चार मिनट के अंदर बनके तैयार हो जाएगी। अब इसमें हम मेल्ट किया हुआ दो चम्मच पहले घी मिलाएंगे। चम्मच आपको दिख ही रहा है, मेरा चम्मच बड़ा है, तो यहाँ मैंने अभी तीन चम्मच मिला दिया है। और अब इसको हम अच्छी तरीके से हाथों से मिक्स करेंगे। ये जब हम लड्डू बनाते हैं धनिए के, उस टाइम हमें बस बीच-बीच में क्या करना होता है, देखना होता है कि लड्डू नहीं बन रहा है तो हम उसमें घी ऐड कर सकते हैं। देखिए अभी तीन चम्मच घी के बावजूद लड्डू अच्छी तरीके से नहीं बन रहा है, तो मैं इसमें और घी ऐड करूँगी। तो आपको ये चीज़ देखना है कि लड्डू नहीं बने तो आप इसमें घी ऐड कर दीजिए और थोड़ा-थोड़ा एक साथ ज़्यादा मात्रा में नहीं करें। तो यहाँ मैं दो चम्मच ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। धनिया के लड्डू में घी की मात्रा थोड़ी ज़्यादा ही डलती है, तो आप ध्यान रखें इस चीज़ को। और ये लड्डू हम लगभग पंद्रह से बीस दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और ये ख़राब भी नहीं होते। और धनिया हमारे दिमाग के लिए भी फ़ायदेमंद होता है और इसकी जो तासीर होती है वो ठंडी होती है और ये बहुत ही हेल्दी लड्डू है। आप इसको वैसे भी बना के खा सकते हैं। और यहाँ हमारा लड्डू बन के तैयार हो गया है। अब इसको हम एक तरफ रखते जाएंगे और इसी तरीके से हम अपने सारे लड्डुओं को तैयार कर लेंगे। chappanbhog फलहारी बनाना बहुत ही आसान है और इसमें टाइम नहीं लगता है। बस थोड़ी सी तैयारी हम पहले करके रख लें, बहुत आसान होता है। ड्राई फ्रूट्स को आप पहले ही अच्छे भून के और आपका जो, अ, धनिया पाउडर है उसको भी आप भून के रख सकते हो। पहले ही एक दिन पहले आप थोड़ी सी तैयारी करके रख लें, इससे क्या होगा आपको आसानी रहेगी और भोग भी आप ताज़ा ऑफ़र कर पाएंगे। और देखिए यहाँ हमारे सारे लड्डू बनके तैयार हो गए हैं। ऊपर से गार्निश के लिए हमने एक एक काजू लगा दिया है। आप काजू की जगह बादाम, पिस्ते आपको जो पसंद है आप वो लगाएं। तुलसी दल रखें, जगन्नाथ जी को ऑफ़र करना ना भूलें। अब चलिए हम चलते हैं अपनी तीसरी रेसिपी की तरफ। तो तीसरी रेसिपी के लिए हमें वापस कढ़ाई लेनी है और एक पानी ऐड करना है और एक कप ही हमने यहाँ चीनी ली है। अब इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद में इसका हमें चाशनी बनाना है। चाशनी हमारा लगभग दो तार का हो और पता कैसे चलेगा दो तार, देखिए इसमें दो तार, दो से तीन तार निकलने लग जाते हैं तो ये जमने वाली स्टेज पर आ जाती है। और इस तरीके से जब आप इसको हाथ पर लेके तो इस तरीके से आपका तार बनेगा। अब यहाँ पर हम अपने सारे ही जो ड्राई फ्रूट्स हैं और धनिया पाउडर है उसको मिला देंगे। आप एक साथ पहले ही प्लेट में भी रख सकते हैं। यहाँ मैं आपको एक एक करके इसलिए बता रही हूँ जिससे आप कोई चीज़ भूल ना जाए। यहाँ मैंने सबसे पहले धनिया पाउडर रोस्टेड ऐड किया है, मखाने, मखाने के बाद में डेसिनेट कोकोनट। मखाने को आप साबुत ऐड ना करें, उसको हल्का सा मिक्सी में दरदरा घुमा लें, नहीं तो आप जब बर्फ़ी कट करोगे तो आपको दिक्कत आएगी। इलायची पाउडर, तीन से चार इलायची का पाउडर इसमें ऐड करें और इसको आपको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। ड्राई फ्रूट्स आप अपने मनपसंद इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मैं काजू, थोड़े से बादाम, चिरौंजी और किशमिश ऐड करनी है और इसको फिर हमें लगातार दो से तीन मिनट चलाना है। दो से तीन मिनट चलाने के बाद में हमें इसको निकालना है। प्लेट, जिस प्लेट में आप निकाल रहे हैं इसको, उसको पहले ही आप घी से ग्रीस कर लें। और इस तरीके से अब हमने इसको निकाला है और देखिए कितनी जल्दी ये रेसिपी भी बनके तैयार हो गई है। बस इसको ठंडा होने में एक से डेढ़ घंटा लग जाता है। और इस तरीके से आप इसको करें और ऊपर से अपने मन पसंदीदा इसमें ड्राई फ्रूट्स से इसको गार्निश करें। और जब ये ठंडी हो जाए उसके बाद आप इसको कट करें। आसानी से ये कट भी हो जाएगी। हल्का सा आपको थोड़ा सा प्रेस करना होगा इसको, आसानी से ये कट होती है और खाने में ये बहुत टेस्टी होती है, डिलीशियस होती है। इस तरीके से आप धनिए की बर्फ़ी बना के भी रख सकते हैं। ये बर्फ़ी भी लगभग लगभग बीस दिन, पंद्रह से बीस दिन तक आप स्टोर करके रखें, ये ख़राब नहीं होती है। और देखिए एक मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ कि कितनी परफेक्ट बनी है। और खाने में ये बहुत टेस्टी है। इसके पीस आप छोटे ही काटें क्योंकि धनिए की जो बर्फ़ी है वो कम ही मात्रा में खाने में अच्छी लगती है, ज़्यादा बड़े पीस इसके ना कट करें। और यहाँ पर हमारी इस तरीके से तीन रेसिपी बनके तैयार हो गई हैं और इसको बनाने में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा है। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें। सर्विंग बाउल में हमने निकाल दी है जगन्नाथ जी को कृष्णा को ऑफ़र करने के लिए। देखिए, है ना आसान कितना। chappan bhog बनाना बहुत ही आसान है, फलहारी। यकीन मानिए, बस आप हमारे साथ बने रहिए। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। इससे आपको नोटिफिकेशन बहुत जल्दी मिल जाएगा जैसे ही हम वीडियो डालते हैं। और साथ में ही लाइक और कमेंट करना तो बिल्कुल ना भूलें। जैसा खाएंगे अन्न वैसा होगा मन, इसलिए कृष्ण प्रसाद लें, खुश रहें, चैंटिंग करना ना भूलें। हरे।